नमस्कार दोस्तों, मैं अमन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने youtube channel में। दोस्तों आज हम बात करें यहां पर irfc share के बारे में, और irfc के अंदर आपको लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी गिरावट देखने के लिए मिली थी, जो कि आप यहां पर देख सकते हैं। और अमूमन ये स्टॉक आपको 10 से 15 पैसे के बीच में ही ट्रेड करता हुआ नजर आएगा, चाहे अप साइड या डाउन साइड, दोनों ही साइड में आपको कुछ ऐसी ही चीज़ें देखने को मिलती हैं। फिलहाल यहाँ पर आपके लिए सबसे बड़ी चीज़ है कि irfc के अंदर कोई भी यहाँ से रिटर्न की उम्मीद नहीं कर रहा है, और जो कि यहाँ पर साफ तौर पे हमें दिखाई भी दे रहा है, और स्टॉक आपको लगातार गिरता हुआ नजर आ रहा है। अगर आप देखेंगे मंडे के सेशन में भी आपको स्टॉक में गिरावट देखने को मिलने वाली है, जो कि आप अगर लास्ट वन मंथ के चार्ट में दोस्तों देखते हैं तो यहाँ पर अगर स्टॉक की बात करें तो रिकमेंड किया गया था, मैंने आपसे कहा था जब ये स्टॉक आपको कुछ इस प्राइस पर देखने को मिला था इक्कीस रुपये पचास पैसे के करीब, तब आपसे कहा था कि अगर आप इस स्टॉक में तब निवेश करते हैं, और निवेश करने का रीज़न क्या है कि अगर आप irfc में सोचते हैं कि निवेश करके आप बहुत बड़े मूव के लिए तैयार रहें तो ये आपका सोचना गलत होगा। लेकिन अगर आप अपने पैसे को बैंक में जमा करना चाहते हैं और वहाँ से रिटर्न की उम्मीद करते हैं तो वो गलत आपकी सोच होगी। लेकिन irfc में आपको डिविडेंड बतौर काफ़ी अच्छा यहाँ पर रिटर्न मिल जाएगा और आने वाले समय के अंदर आपको इस स्टॉक में प्रोग्रेस भी देखने को मिलेगी। देखिए, कोई अगर अच्छी कंपनी होती है, कभी-कभी मार्केट उसको पहचानने में देरी भी करता है और कभी-कभी कोई अच्छा स्टॉक नहीं भी होता है फिर भी मार्केट उसको अपसाइड मूव दे देता है। और वही irfc के साथ में हो रहा है कि इस स्टॉक को भी पहचानने में गलती हो रही है, जिसकी वजह से आप देखें तो इसके अंदर इतना बड़ा मूव नहीं देखने को मिला। ये स्टॉक सेम आईटीसी का जो शेयर है ठीक उसकी तरह आपको नजर आएगा। यहाँ पर जैसे आईटीसी के प्राइस अगर आप देखेंगे तो कुछ सालों में आपने देखा कुछ दो सौ रुपए की रेंज में स्टॉक आपको मिलता है। और वहीं irfc के शेयर की बात करें तो ये भी आपको बाईस रुपए से लेकर के पच्चीस रुपए तक की रेंज में आपको देखने को मिल जाएगा। और वहीं अगर आप इसमें निवेश कर रहे हैं या आपने कर रखा है, लॉस आपको ज़रूर हो रहा होगा, लेकिन आपको ज़्यादा यहाँ पर टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। स्टॉक को आप बस होल्ड करके अपने बच्चों के लिए छोड़ दीजिए। भविष्य में आप इस स्टॉक से काफ़ी तगड़ा और बड़ा रिटर्न लेंगे, वो भी डिविडेंड के तौर पे। अगर आप आज की डेट में इसका डिविडेंड यील्ड चेक करेंगे तो आपको दिखेगा 5.85%, लेकिन आप इसको बहुत ही मिनिमम मान के चल लीजिए 4% का डिविडेंड यील्ड। और 4% अगर आपको मिलता है तो ये कोई बुरा नहीं है, आपका पैसा यहाँ पर पूरी तरह से सेफ है, क्योंकि ये गवर्नमेंट कंपनी है और साथ ही साथ irfc का जो बिजनेस मॉडल है वो एकदम best of best business model है। यहाँ पर जो लॉस है वो ना के बराबर, कोई लॉस का यहाँ पर चक्कर नहीं है। और अगर आप इनकी फाइनेंशियल कंडीशन देखेंगे तो आप देखेंगे कंपनी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लगातार कंपनी प्रॉफिट पे प्रॉफिट पेश करती है, उसके बावजूद भी यहाँ पर बड़ा मूव देखने को नहीं मिलता है। क्यों?
क्योंकि जो इनका बिजनेस है उसकी वजह से ऐसी चीज़ें हैं जिस वजह से यहाँ पर बड़ा मूव देखने को नहीं मिलता है। अगर यहाँ पर कंपटीशन होता तो आपको यहाँ पर बहुत बड़ा मूव देखने को मिल जाता IRFC के अंदर, लेकिन यहाँ पर IRFC के अंदर कोई कंपटीशन देखने को ही नहीं मिलता है। एक मोनोपोली वाली कंपनी है और इसी वजह से आप देखें तो यहाँ पर अभी इसे समझने में देरी लग रही है बहुत सारे लोगों के लिए, और OFS की वजह से बहुत सारे लोग इस स्टॉक से अभी दूर हैं, जिस वजह से यहाँ पर आपको एक बड़ा मूव देखने को नहीं मिलता है। लेकिन अगर 21-22 रुपए के लेवल पर एक आपको अच्छी और बेहतर कंपनी ट्रिपल ए रेटिंग के साथ में मिनी रत्न कंपनी अगर मिलती है तो यहाँ पर आपका डिसीजन कहीं से कहीं भी गलत नहीं होने वाला है और इसलिए आपको इस स्टॉक को होल्ड रखना ही चाहिए और लंबे समय के लिए होल्ड करना चाहिए। इस कंपनी के बारे में कोई भी आपसे ये नहीं कहने वाला है कि बेकार स्टॉक है, बेशक परेशान कर रहा है, और मार्केट में बहुत सारे ऐसे स्टॉक है जो अच्छी कंपनियां भी होती हैं वो भी आपको परेशान करती हैं, लेकिन यहाँ पर आपके पास आने वाले समय में मोटा पैसा बनाने का मौका है। आप डिविडेंड से भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पैसा बना सकते हैं, करोड़ों रुपए भी कमा सकते हैं, लेकिन टाइम देना होगा, इंतजार करना होगा, आपको यहाँ पर सब कुछ देखने को मिल जाएगा। फिलहाल वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक करके बता सकते हैं और कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा दोस्तों।